ओम स्री गने सायनमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 जुलाई गुरुवार के रासी फल्क के बारे में की यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान देना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही है कोई लाबदायक और महत्पपूर्ण समाचार मिलने से आप स्वेम को आत्मबल और भवनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके हुए काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित होने वाला है आज कोई महत्पूर्ण समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्य हल होंगी रुके हुए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यतित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे आपके व्यतित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छबी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा प्रंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यतित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम हैं काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परिशानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तों समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपूर उपयोग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के शम उति अच्छा रहेगा दोस्तों अनेक उप्रकार की सफल्ताइं आज आपको अवश्च ही प्राप्त होने वोली हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं धूस्तों अपने क्रोध वग जल्दवाजी जैसे स्वेबाब पर आप नियंद करें मन में कुछ अनहोनी होनी जैसी आसंका होने का आज भे रहेगा अपने श्वयबाव पर नियंत रखें क्योंकि कभी-कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती हैं साथी संबंदों में भी कटूता आ सकती हैं दोस्तों आयके संसादनों में कमी रहेग परंतु खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर रखना होगा दोस्तों साथी साथ दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचेरे भाई भहनों से अपने संबंदों को खराब ना होने दें इस से अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ प्रतिदुन्दी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकारत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परंतु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजुर्गों की अव हेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वज़े से आपके बंते कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ केशी रहनी वाली है दोस्तो विवाहित जीवन में समान जश रहेगा मनोरंजन संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहुल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड़त आएगी रोमैंटिक माहुल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना जुलना खुसी और इसफूर्ति प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदस्थें एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बहारी संबंदों से सावधान रहें इनसे मान हानी होनी की भी संभावना है प उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकालें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहे तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन उन्हें शुकद और मधूर हो जाएगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं जब का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाय में प्रोडेक्शन संबंदित कारों में कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिक्र करने की आवश्य सकता नहीं है किसी उच अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओडर भी मिलने की भी आज संभाव ना है सरकारी शेवारत व्यक्तियों के ऊपर काम का अधिक बोज आज पढ़ सकता है कारे छित्र में कोई भी निर् अधिक भरोसा ना करें और ना ही किसी प्रकार का समझोता करें दोस्तों व्यवसाय छेत्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप बहतर पढ़िनाम हासिल होंगे आज आपके भाग्य का आपको अधिक सयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्ति किसी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें व्यवसाय के परिष्टितियां आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुबंद के मिलने की आज संभव ना है व्यवसाय क गति विदियों संबंदित योजनाएं किसी भी बहारी व्यक् करें कोई इसका अनुचित उप्योग कर सकता है और और संबंदित सभी कारों में पक्के बिलका आप उप्योग करें दोस्तो नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदायक दिन रहने वाला है दोस्तो नौकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच से आज परिशानी रहेगी खान पान में सेयम रखें वेवेस्तित दिन्चरिया रखने की आज आवश शक्ता है स्वास्त मौसम के बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम स्टॉंग रखें जिहां दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश हुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इस नान आदी से निर्वत रहोने के बाद तुलसी के पेड़ पर कच्चा दूद चड़ाएं और मनी मन भगवान श्री हरी विशनुजी के मंत्र ओम नामो भगवते वाशुदेवाए नमाहां मंत्र का आप जाप करते रहें और अपनी मनों काम नए मांगे ज्या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री हरी विशनुजी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको सीख रही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके सभी कार्रे भगवान विश्णुजी के असिरवाद से बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भखवान श्रीहरी विश्णुजी का असिरवाद आपको प्राप्त हो शक्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश्रीहरी विश्णुवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद